नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज गोल्ड में आपका स्वागत। और अब थोड़ी स्वास्थ्य संबंधित चर्चा हो जाए। देखिए, सेक्स के विषय में तो हम रोज ही बताते हैं। आज एक आपको बहुत अच्छी चीज़ से परिचित करा रहे हैं, उसका नाम है रसोनादी अर्क। रसोनादी अर्क यानी कि संस्कृत में लहसुन को रसोन बोलते हैं और ये टिंचर बनता है, रसोनादी अर्क बनता है। और इस अर्क को हमने हमारे घर पे मैंने कई दफ़ा बनाया और कई दफ़ा काम में लिया और कईयों को दिया। इसके बहुत प्यारे रिजल्ट हैं और इसका बनाना बड़ा सरल है, आप खुद भी बना सकते हैं। हाँ, तो हम बताते हैं पहले तो इसके कंटेंट्स। देखिए, लहसुन की साफ कली सवा छः तोला, तुलसी के हरे पत्ते सवा दो तोला और जावित्री का अध कचरा चूर्ण सवा छः तोला और रेक्टिफाइड स्पिरिट साठ औंस। हम एक बार इसके कंटेंट्स और बोलते हैं रसोनादी अर्क के। देखिए, लहसुन की साफ कली, कली का मतलब एक एक गोटा, सवा छः तोला, तुलसी के हरे पत्ते सवा दो तोला और जावित्री अध कचरा चूर्ण सवा छः तोला और रेक्टिफाइड स्पिरिट साठ औंस। रेक्टिफाइड स्पिरिट अगर नहीं मिलता है तो अच्छे किस्म की आप वाइन ले लीजिए, और वैसे मिल जाता है। हाँ, ये कंटेंट्स हैं, इनको बनाने की विधि बताते हैं हम। इन सबको मिलाकर बोतल में भर लेवें और ऊपर से मजबूत डॉट लगा दें। बोतल का मुंह बंद रहे और 48 घंटे तक उस बोतल को पड़ी रहने दें। उसके बाद 48 घंटे के बाद उस बोतल में जो भी चीज़ है उसको फिल्टर पेपर से आप छान लेवें और आपकी ये दवा तैयार है। छान लेवें और जो कचरा बचे उसको फेंक देवें। 48 घंटा आप बोतल में रखें, क्योंकि ये सब उड़ने वाली चीज़ है, इसलिए मजबूत ढक्कन लगावें और 48 घंटा बाद उस बोतल को आप फिल्टर पेपर से छान लेवें और कचरे को फेंक देवें। ये दवा आपका रसोनादी अर्क तैयार है। ये आपका पाँच साल भी खराब नहीं होगा बोतल के अंदर, अगर मजबूत कार्क लगा हुआ हो तो। इसकी मात्रा है पाँच से दस बूंद।
पाँच से दस बूंद एक औंस ठंडे पानी में लेवें और इस तरह दिन के अंदर तीन बार लेवें। अब ये क्या काम आता है, इसके उपयोग क्या हैं? रसोनादी अर्क उष्ण वीर्य उत्तम जतुगन दीपन पाचन और वात हर औषधि है। ये मामूली चीज़ नहीं है, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। उदरशूल, अफारा, अग्निमंद, अजीर्ण, विसूचिका यानी कि पतले दस्त और डायरिया, उल्टी, अरुचि, विविध वात रोग, श्वास, दुर्गंधमय कफ युक्त खांसी, कुत्ता खांसी, फेफड़ों का सोजन और बुखार और इसके अलावा ये इन सब का नाश करता है। इसके अलावा नाड़ी वर्ण और कर्णशूल में भी उपयोगी है। नाड़ी के अंदर कोई दुखना हो जाए उसमें और कान के दर्द में उपयोगी है। एक बार और हम बोल देते हैं, ये अर्क रसोनादी अर्क, रसोनादी अर्क उष्ण वीर्य उत्तम जतुंगन और दीपन पाचन और वात हर औषधि है, यानी कि शरीर के दर्दों को दूर करने वाली और ये हाजमा को सही करने वाली, ये दर्दों को दूर करने वाली औषधि है। पेट में अगर दर्द है तो ठीक करती है, अफारा को ठीक करती है, जिनको भूख नहीं लगती और खाया हुआ पचता नहीं है उनको ठीक करती है, बार बार दस्त आते हैं उनको ठीक करती है, उल्टी का मन करता है उसको ठीक करती है, खाने में अगर रुचि नहीं है तो उनको ठीक करती है, कभी शरीर में कहीं दर्द, कभी शरीर में कहीं दर्द, उनको ठीक करती है। और जो सांस के अंदर जो दुर्गंध आती है उसको ये ठीक करती है और फेफड़ों को मजबूत करती है। इसके अलावा ये नाड़ी के अंदर अगर कोई वर्ण होता है उसको ठीक करती है। और कान में अगर दर्द है तो इसकी एक दो बूंद डालने से तुरंत कान का दर्द ठीक हो जाता है। वर्तमान में मोती जरा, मोती जरा कहते हैं टाइफाइड को, रक्त पित्त, रक्त बाहर बढ़ना यानी कि हाई ब्लड प्रेशर। देखिए बड़ी काम की चीज़ है हाई ब्लड प्रेशर वालों के लिए, वो भी ध्यान से सुने। हाई ब्लड प्रेशर संग्रहणी, जिनको बार बार दस्तें लगती है, कंठमाल यानी गले में गांठें हो जाती है, और अपस्मार यानी कि मिर्गी की बीमारी इत्यादि में भी ये बहुत काम की चीज़ है। और इसका इंजेक्शन भी लगाते हैं, इसको छोड़िए आप। कुल मिला के हाई ब्लड प्रेशर में इसकी बहुत ही उपयोगिता है। जो हाई ब्लड प्रेशर हैं वो इसका नित्य उपयोग करें, उन्हें अलग से तुलसी खाने की ज़रूरत नहीं, अलग से लहसुन लेने की ज़रूरत नहीं। इसके दो दफ़े सुबह और शाम को दस दस बूंद हाई ब्लड प्रेशर के रोगी लें तो उनका कोलेस्ट्रॉल भी कम होगा और ब्लड प्रेशर भी कम होगा।
और इसके जो गुण हैं वो और बताते हैं। अतिसार, मरोड़ा, संग्रहणी, ये सब इससे ठीक होते हैं। इसके अलावा कफ में अगर किसी को दुर्गंध आती है, खांसी होती है तो ये उसको ठीक करती है। इसके अलावा शरीर में कहीं दर्द हो तो उसको ये ठीक करती है। लहसुन के अंदर रक्त बार यानी कि ब्लड प्रेशर कम करने का गुण है, इसीलिए रसोनादी अर्क बढ़े हुए ब्लड प्रेशर के रोगियों को देते हैं। देखिए, ये जिनका बीपी बढ़ा हुआ है तो उनके लिए इससे सस्ती और सरल क्या दवा होगी, उनको दिन में दो तीन दफ़ा लेना चाहिए। इसके अलावा साइटिका रोग में ये काम करती है, पेट के दर्द में काम करती है, कमर के दर्द को ठीक करती है और सांदों के दर्द को ये ठीक करती है और ब्लड प्रेशर को ये कम करती है और कई बीमारियों का नाश करती है। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं। मैं इसको दस सालों से बना रहा हूँ और कईयों को दे भी देता हूँ, मित्रों को, औरों को। इसमें बनाने में कोई दीपक दो नहीं है। देखिए, तुलसी अपने घर में मिलती है, लहसुन मिलता ही है और जावित्री बाज़ार से वो ले आई है और रेक्टिफाइड स्पिरिट, बस इतनी सी चीज़ें। लेकिन ये एक बहुत उपयोगी दवा है, इसको आप बनाइए और फ़ायदा उठाइए। आप सब तंदुरुस्त रहें और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए।